आवश्यक सूचना, यूट्यूब चैनल RICHI k VIDEOS पर दवाइयों की सामान्य जानकारी के लिए वीडियो अपलोड किए जाते हैं। किसी भी वीडियो में खुद से दवा लेने, सेल्फ मेडिकेशन के लिए सलाह नहीं दी जाती है। किसी भी प्रकार की दवा खाने से पहले डॉक्टर से सलाह अवश्य लें। यदि कोई भी व्यक्ति वीडियो देखकर खुद से दवा लेता है तो वह स्वयं किसी भी प्रकार के नुकसान के लिए जिम्मेदार होगा। धन्यवाद।
Hello guys, welcome back to RICHI k VIDEOS। तो गाइस आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे आईवी फ्लूइड्स के बारे में और गाइस आईवी फ्लूइड से रिलेटेड सारी इंफॉर्मेशन को आज के इस वीडियो में हम कवर करेंगे। तो गाइस अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को चलिए स्टार्ट करते हैं। तो गाइस सबसे पहले हम देखते हैं कि एक आईवी फ्लूइड क्या होता है। तो गाइस आईवी फ्लूइड ऐसे स्पेशली फार्मूलेटेड लिक्विड्स होते हैं जिन्हें किसी पेशेंट की विंस में लगाया जाता है। अब गाइस इन आईवी फ्लूइड्स को विन में ही क्यों लगाया जाता है, इसका भी एक सीधा सा मैं आपको जवाब देता हूं। तो इनके नाम में ही हमें पता चल जाता है आईवी फ्लूइड, यानी कि आईवी फ्लूइड का फुल फॉर्म होता है इंट्रावीनस फ्लूइड, यानी कि ऐसे फ्लूइड जिन्हें सिर्फ विंस में ही लगाया जाता है, ऐसे लिक्विड जिन्हें विंस में लगाया जाता है। गाइस अब हम बात करते हैं कि आईवी फ्लूइड्स को किन-किन समस्याओं के लिए यूज़ किया जाता है। तो इन आईवी फ्लूइड्स को डिहाइड्रेशन की समस्या में, यानी कि पानी की कमी हो जाने की समस्या में लगाया जाता है। गाइस डिहाइड्रेशन बहुत सारी समस्याओं में हो सकता है, जैसे कि उल्टी के दौरान पानी जब पेट से सारा साफ हो जाता है, या फिर दस्त के बाद आदमी के या शरीर में पानी की कमी हो जाती है, हीट स्ट्रोक के कारण पानी की कमी हो जाती है, बहुत लंबी यात्रा करते समय पानी ना पीने पर भी डिहाइड्रेशन हो जाता है, या फिर गर्मी में काम करने से भी डिहाइड्रेशन की समस्या हो सकती है। हमारे शरीर के प्रत्येक सेल के लिए पानी बहुत ज़रूरी होता है और हमारा शरीर लगभग 60% वाटर से ही बना हुआ है। और जब भी हमारे शरीर में पर्याप्त पानी नहीं होता है तो उस कंडीशन को हम डिहाइड्रेशन कहते हैं, यानी कि उस समस्या को डिहाइड्रेशन कहा जाता है। गाइस इसके बाद जो नेक्स्ट समस्या होती है वो होती है इलेक्ट्रोलाइट इम्बैलेंस की समस्या, जिसमें आई फ्लूइड को लगाया जाता है। गाइस इलेक्ट्रोलाइट इम्बैलेंस वो समस्या होती है जिसमें दस्त होने के बाद, उल्टी होने के बाद, शरीर में पानी की कमी हो जाने के बाद बॉडी के इलेक्ट्रोलाइट्स गड़बड़ा जाते हैं और उस समस्या को इलेक्ट्रोलाइट्स इम्बैलेंस कहा जाता है। ऐसी समस्याओं में आईवी फ्लूइड्स का यूज़ किया जाता है। आईवी फ्लूइड को किन लोगों में लगाया जाता है, ये अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है। तो गाइस आईवी फ्लूइड को लगभग सभी एज में यूज़ किया जाता है। आईवी फ्लूइड्स को बीमार, चोटिल और डिहाइड्रेटेड फ्रॉम एक्सरसाइज और हीट, यानी कि एक्सरसाइज करने के बाद पानी की कमी होना या फिर गर्मी के कारण पानी की कमी हो जाने में आईवी फ्लूइड्स का यूज़ किया जाता है। गाइस इसके बाद हम बात करते हैं सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, यानी कि टाइप्स ऑफ आईवी फ्लूइड्स के बारे में।
तो गाइस आईवी फ्लूइड्स कितने टाइप्स के होते हैं? तो गाइस आईवी फ्लूइड्स बहुत तरह से आते हैं, जिनमें कॉमन है एनएस यानी कि नॉर्मल सलाइन, डीएनएस यानी कि डेक्सट्रोज नॉर्मल सलाइन, आरएल यानी कि Ringer lactate solution, D5, D10, D25, mannitol. इन सभी की हम आगे डिटेल में और भी बात करेंगे, इनकी पैकेजिंग, इनकी क्वांटिटी, इनके यूजेज और इन आईवी फ्लूइड से जुड़ी सारी इन्फॉर्मेशन को आगे हम डिटेल में देखेंगे। तो गाइस सबसे पहले हम देखते हैं एनएस को। एनएस का फुल फॉर्म होता है गाइस यहाँ पर नॉर्मल सलाइन। और गाइस इसके कंपोजिशन की अगर बात की जाए तो गाइस नॉर्मल सलाइन के अंदर होता है 0.9 परसेंटेज NaCl का। 100 ml की बॉटल में 0.9 परसेंटेज होता है NaCl का। तो यहाँ पर NaCl जो NaCl जो होता है वो होता है guys sodium chloride. Guys sodium chloride एक तरीके से हम इसे बोल सकते हैं कि एक सॉल्ट होता है। और NS यानी कि नॉर्मल सलाइन 100 ml की बॉटल जो होती है वो हम बोल सकते हैं कि एक तरीके से नमक का पानी भी इसे हम बोल सकते हैं। NS कितनी तरह की पैकेजिंग में आता है तो ये आता है 100 ml, 500 ml और 1000 ml की यानी कि एक लीटर की बॉटल की पैकेजिंग में हमें NS मिलता है, जिसमें इसका 0.9% NaCl का कंसंट्रेशन रहता है। गाइस NaCl का फुल फॉर्म जैसे कि मैं आपको पहले बता ही चुका हूँ होता है सोडियम क्लोराइड और ये सॉल्टी होता है। गाइस अगर NS के यूजेस की बात की जाए कि NS कब कब चढ़ाई जाती है तो गाइस इसके यूजेस हैं, इसे चढ़ाया जाता है डिहाइड्रेशन में। डिहाइड्रेशन को भी हम गाइस आगे बहुत ही अच्छे से समझ चुके हैं, यानी कि पानी की कमी होने पर, शरीर में पानी की कमी हो जाने पर, डिहाइड्रेशन हो जाने पर NS को लगाया जाता है। इसके बाद इसका नेक्स्ट यूज़ क्या है, वो है वुंड वॉशिंग। वुंड वॉशिंग क्या होता है गाइस, बॉडी में किसी चोट के लगने के बाद जब घाव हो जाते हैं तो उस घाव को साफ करने के लिए, उस घाव में से माइक्रो ऑर्गेनिज्म को हटाने के लिए, डर्ट पार्टिकल्स को हटाने के लिए, उस घाव को धोने के लिए NS से उस वुंड को वॉश किया जाता है, उस वुंड को धोया जाता है, उस घाव को धोया जाता है। इसके बाद इस NS का नेक्स्ट यूज़ क्या है, तो डायल्यूशन ऑफ इंजेक्शन, यानी कि गाइस बहुत सारे जो इंजेक्शन होते हैं बाज़ार में पाउडर फॉर्म में भी आते हैं, तो उन पाउडर फॉर्म इंजेक्शन में हम डायरेक्ट तो उन बॉडी में चला नहीं सकते हैं, तो उन पाउडर फॉर्म इंजेक्शन को वापस से लिक्विड फॉर्म में बनाने के लिए उसको NS मिलाकर उसका डाइल्यूशन किया जाता है और फिर उस इंजेक्शन को किसी भी पेशेंट को लगाया जाता है। तो ऐसे इंजेक्शन को, पाउडर फॉर्म इंजेक्शन का डाइल्यूशन करने के लिए भी NS का यूज़ किया जाता है। गाइस मुझे लगता है कि आपको ये सारी बातें बहुत ही अच्छे से क्लियर हो रही होगी, समझ में आ रही होगी। तो गाइस आप एक काम कीजिए, आप एक कॉपी लेके इन सभी पॉइंट्स को जो आपको स्क्रीन पर दिख रहे हैं आप इन्हें नोट करते जाइए, और अगर आप चाहें तो आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। गाइस अब सबसे महत्वपूर्ण बात हम करने वाले हैं NS के बारे में कि गाइस NS को किन किन पेशेंट को नहीं देना चाहिए। तो NS को जिस भी व्यक्ति को ब्लड प्रेशर की समस्या रहती है उस व्यक्ति को NS नहीं लगाना चाहिए। क्यों नहीं लगाना चाहिए? क्योंकि गाइस NS होता है सॉल्टी वाटर, इसमें होता है सोडियम क्लोराइड, और गाइस नमक से ब्लड प्रेशर हाई हो जाता है, थोड़ा सा इंक्रीज हो जाता है, तो किसी भी ब्लड प्रेशर के पेशेंट को एनएस हम नहीं लगा सकते, नहीं तो उसका ब्लड प्रेशर थोड़ा सा और हाई हो जाएगा, यानी कि हाइपरटेंशन की स्थिति में वह व्यक्ति पहुंच जाएगा। तो ऐसी कंडीशन में हमें एनएस ब्लड प्रेशर के पेशेंट को नहीं लगाना चाहिए। इसके आगे हम देखते हैं अब हमारी नेक्स्ट आईवी फ्लूइड को, जिसका नाम है डीएनएस। डीएनएस का फुल फॉर्म होता है गाइस डेक्सट्रोज नॉर्मल सलाइन। अब यहाँ पर जो डेक्सट्रोज है उसको हम समझ लेते हैं, इसके कंपोजिशन को समझ लेते हैं डीएनएस के। तो गाइस कंपोजिशन की अगर बात की जाए तो इसमें जो डेक्सट्रोज है ये एक प्रकार की शुगर है, एक प्रकार की शक्कर है। कैसे है वो मैं आपको बताता हूँ। गाइस हमने कभी ना कभी कार्बोहाइड्रेट्स तो पढ़े ही हैं। अब उसमें हमने पढ़ा है ग्लूकोज, फ्रक्टोज, माल्टोज, ये सभी शुगर के फॉर्म होते हैं। उसी प्रकार से जो ये डेक्सट्रोज है ये भी एक प्रकार की शुगर होती है। और उसके आगे जो डीएनएस में एनएस लिखा है वो तो नॉर्मल सलाइन है। अब गाइस हम इसके कंपोजिशन को अगर ध्यान से देखें तो इसमें जो डीएनएस में डी है, इस डी की जो मात्रा है 100 ml की बॉटल में वो है 5 ग्राम डेक्सट्रोज, और जो एनएस की मात्रा है वो है 0.9% NaCl, यानी कि 0.9% इसमें NaCl है यानी कि सोडियम क्लोराइड है, और D 5 ग्राम है यानी कि डेक्सट्रोज 5 ग्राम है। गाइस आपको इतनी बात बहुत ही आसानी से क्लियर हो गई होगी। अब हम देखते हैं कि डीएनएस की जो बॉटल है बाज़ार में किन किन क्वांटिटीज़ में आती है। तो ये 500 ml की बॉटल आती है और 1 लीटर की यानी कि 1000 ml की बॉटल में हमें डीएनएस मिलता है। इसका फुल फॉर्म है डेक्सट्रोज नॉर्मल सलाइन। गाइस अब हम देखते हैं कि ये जो डेक्सट्रोज नॉर्मल सलाइन है इसके क्या-क्या यूज़ हैं, इसे किन-किन पेशेंट को लगाया जाता है या इन्हें किस-किस समस्या में यूज़ किया जाता है। तो सबसे पहली जो समस्या है वो है डिहाइड्रेशन, यानी कि वही पानी की कमी हो जाने पर डीएनएस को लगाया जाता है। अब वो उल्टी से हो या फिर दस्त के कारण पानी की कमी हो, डीएनएस को लगाया जाता है। इसके आगे हमारी नेक्स्ट समस्या है हाइपोटेंशन। अब यहाँ हाइपोटेंशन क्या होता है गाइस, यानी कि ब्लड प्रेशर की कमी होने पर, ब्लड प्रेशर की कमी होने पर, हाइपोटेंशन होने पर डीएनएस को लगाया जाता है। इसके बाद जो नेक्स्ट समस्या है वो है किसी एक्सीडेंशियल कंडीशन में। एक्सीडेंशियल कंडीशन में क्या होता है गाइस, ब्लड लॉस होता है, फ्लूइड लॉस होता है, पानी की कमी हो जाती है, शुगर डाउन हो जाती है, ब्लड के निकलने के कारण बॉडी में सभी चीज़ों की कमी हो जाती है और ऐसी कंडीशन में पेशेंट को डीएनएस लगाया जाता है। अब गाइस एक सबसे महत्वपूर्ण बात आपको यहाँ पर नोट करनी है कि डीएनएस कब नहीं लगाना चाहिए। डीएनएस जब किसी व्यक्ति की शुगर या किसी व्यक्ति को डायबिटीज़ की समस्या है, किसी व्यक्ति को शुगर की समस्या है, तो उस पर उस पेशेंट को DNS की बॉटल नहीं चढ़ानी चाहिए। क्यों नहीं चढ़ानी चाहिए? क्योंकि गाइस जो इसमें DNS में जो डी है वो डेक्सट्रोज है और वो एक कार्बोहाइड्रेट का फॉर्म है, यानी कि वो एक शुगर है। और उस शुगर के पेशेंट को अगर हम और शुगर दे देंगे तो उसका शुगर लेवल तो जनरल सी बात है कि हाई होना है, तो ऐसी कंडीशन में उस पेशेंट को DNS नहीं चढ़ाई जा सकती है। आपको इतना क्लियर हो गया होगा आसानी से, मुझे लगता है। इसके आगे हम बढ़ते हैं अब हमारे नेक्स्ट आईवी फ्लूइड की तरफ, जो कि है गाइस आरएल। आरएल का मतलब होता है रिंगर लैक्टेट सॉल्यूशन। अब गाइस इसे भी हम आसानी से समझ लेते हैं कि ये क्या होता है। तो गाइस आरएल ये एक इलेक्ट्रोलाइट्स का मिश्रण होता है, रिंगर लैक्टेट सॉल्यूशन। इसको लैक्टेड रिंगर्स भी कहा जाता है और हार्टमन सॉल्यूशन भी कहा जाता है। ये sodium chloride, sodium lactate, potassium chloride और कैल्शियम क्लोराइड का एक मिश्रण होता है। और गाइस इसके यूजेस को अगर हम देखें तो गाइस आरएल को कब कब यूज़ किया जाता है, तो गाइस आरएल को डिहाइड्रेशन होने पर, यानी कि वही पानी की समस्या, पानी की कमी की समस्या होने पर आरएल को लगाया जाता है। इलेक्ट्रोलाइट्स के इम्बैलेंस में, अब इलेक्ट्रोलाइट इम्बैलेंस हम पहले जान चुके हैं अच्छे से, लेकिन मैं आपको फिर बता देता हूँ, दस्त होने पर या फिर उल्टी होने पर पेट में इलेक्ट्रोलाइट्स इम्बैलेंस हो जाते हैं, जिसके कारण पेट का पानी पेट में नहीं ठहरता है, या तो वो निकलता ही जाता निकलता ही जाता है, और उस कंडीशन को इलेक्ट्रोलाइट इम्बैलेंस करते कहते हैं। उस इलेक्ट्रोलाइट के इम्बैलेंस को बैलेंस करने के लिए आरएल को दिया जाता है। ड्यूरिंग द सर्जरी, सर्जरी के दौरान आरएल लगाई जाती है। बर्निंग कंडीशन में आरएल को दिया जाता है। न्यूट्रिशनल डेफिशिएंसी में आरएल का यूज़ किया जाता है। हाइपोटेंशन, अब यहाँ पर फिर हाइपोटेंशन का यूज़ किया है, तो यहाँ हाइपोटेंशन वही बात होती है जैसे कि ब्लड प्रेशर की कमी हो जाने पर आरएल का यूज़ किया जाता है। और गाइस जो आरएल की बॉटल होती है वो एक शुगर के पेशेंट, एक डायबिटिक पेशेंट के लिए भी सूटेबल होती है, तो उसे भी आरएल की बॉटल को यूज़ किया जा सकता है। इसके आगे हम देखते हैं अब हमारे नेक्स्ट आईवी फ्लूइड्स को, तो इसमें है डेक्सट्रोज। अब गाइस डेक्सट्रोज के अंदर भी बहुत सारे अलग-अलग बॉटल्स हैं, जैसे कि D5, D10 और D25। तो इनको अलग-अलग बॉटल्स को अलग-अलग स्ट्रेंथ में क्यों बनाया गया है, उन्हें भी हम एक-एक करके समझ लेते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं D5 को। तो गाइस इस D5 की बॉटल आती है 100 ml की, और उस 100 ml की बॉटल में डेक्सट्रोज का कंसंट्रेशन कितना है, 5 ग्राम। यानी कि उस 100 ml की बॉटल में डेक्सट्रोज कितना है, 5 ग्राम डेक्सट्रोज है। यानी कि किसी पेशेंट को डेक्सट्रोज की ज़रूरत होगी तो उसे 5 ग्राम डेक्सट्रोज की बॉटल चढ़ाई जाएगी। यदि किसी पेशेंट को थोड़े ज़्यादा डेक्सट्रोज या किसी का ज़्यादा वीकनेस है या ज़्यादा चक्कर आ रहे हैं या ज़्यादा डिहाइड्रेशन है, तो उस पेशेंट को डी टेन की बॉटल चढ़ाई जाएगी। यानी कि डी टेन में अब क्या है, डी टेन में टेन ग्राम डेक्सट्रोज है। और ठीक उसी प्रकार डी ट्वेंटी फाइव में डेक्सट्रोज की मात्रा कितनी होगी, तो डेक्सट्रोज की मात्रा डी ट्वेंटी फाइव में ट्वेंटी फाइव ग्राम डेक्सट्रोज होगा हंड्रेड एम एल की बॉटल में। गाइस मुझे लगता है आपको ये सारी बातें बहुत ही आसानी से क्लियर हो गई होगी। अब हम देखते हैं कि इस डेक्सट्रोज के यूजर्स को, तो इन डेक्सट्रोज के यूजर्स क्या-क्या हैं। यह है डेक्सट्रोज की इन बॉटल्स को कब कब चढ़ाया जाता है, डिहाइड्रेशन की समस्या में, यानी कि वही पानी की कमी होने की समस्या में, डिहाइड्रेशन की समस्या में डेक्सट्रोज की इन अलग-अलग स्ट्रेंथ को अलग-अलग पेशेंट की कंडीशन के हिसाब से लगाया जा सकता है। जिस पेशेंट की कंडीशन जैसी है, कमज़ोर है या और भी क्रिटिकल है, उस हिसाब से ये डेक्सट्रोज की बॉटल्स अलग-अलग स्ट्रेंथ की अलग-अलग पेशेंट के लिए उसकी कंडीशन के हिसाब से उसे लगाई जाती है। इसके आगे हम देखते हैं वीकनेस। अब गाइज अगर बहुत ज़्यादा किसी को कमज़ोरी है तो उसे डेक्सट्रोज क्यों दिया जाएगा, क्योंकि गाइज जब भी हम बॉटल में, बॉटल के माध्यम से पेशेंट को डेक्सट्रोज देंगे तो डेक्सट्रोज एक प्रकार की शुगर है और शुगर का काम क्या है, बॉडी को एक्टिवेट करना, उसकी वीकनेस को दूर करना। तो उसी प्रकार से जब पेशेंट को डेक्सट्रोज जाएगा उसके शरीर में, हम बॉटल देंगे तो उसकी वीकनेस दूर होने लगेगी, इसलिए वीकनेस की समस्या में भी डेक्सट्रोज की ये बॉटल चढ़ाई जाती है। इसके बाद डिजीनेस यानी कि चक्कर आने की समस्या में, तो किसी पेशेंट को जब चक्कर आने की समस्या रहती है तो उसे भी यह डेक्सट्रोज चढ़ाया जाता है। गाइस मुझे लगता है कि आपको ये सारी बातें बहुत ही अच्छे से क्लियर हो रही होगी। गाइस अब हम देखते हैं इस डेक्सट्रोज से जुड़ी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बात। इस बात को आप नोट कर लीजिए अपनी कॉपी में कि डेक्सट्रोज किन पेशेंट को नहीं चढ़ाया जाता है। तो गाइस डेक्सट्रोज डायबिटीज़ के पेशेंट को, डायबिटिक पेशेंट को नहीं चढ़ाया जाता है। इसके बारे में मैं आपको आगे बता चुका हूं, पर फिर भी मैं आपको एक बार और क्लियर कर देता हूं कि गाइस डायबिटिक पेशेंट को अगर पहले ही वो शुगर का मरीज है और शुगर के मरीज को हम और शुगर दे देंगे तो उसकी शुगर लेवल तो इंक्रीज हो जाएगी। तो गाइस ऐसी कंडीशन को नहीं बनाते हुए डेक्सट्रोज शुगर के पेशेंट को नहीं देना चाहिए, ये बात आप अपनी कॉपी में नोट कर लीजिए। इसके आगे हम देखते हैं हमारा नेक्स्ट आईवी फ्लूइड को, जो कि है मैनिटॉल सॉल्यूशन। अब गाइस मैनिटॉल सॉल्यूशन क्या होता है? मैनिटॉल सॉल्यूशन एक ड्यूरेटिक सॉल्यूशन होता है। ड्यूरेटिक का मतलब क्या होता है? ये एक ऐसा सॉल्यूशन होता है कि ये आपकी बॉडी में ज़्यादा से ज़्यादा यूरिन प्रोड्यूस करने में मदद करता है। बॉडी में से सॉल्ट के लॉस को और एक्सेसिव पानी यानी कि एक्स्ट्रा वाटर को निकालने में बहुत मदद करता है। गाइस अगर इस सॉल्यूशन के कंपोजिशन की बात की जाए तो इसके कंपोजिशन में आता है 20% मैनिटॉल 100 एम एल की बॉटल में, यानी कि 100 एम एल की बॉटल में 20% क्या होता है, मैनिटॉल होता है। और ये किस काम में आता है, तो ये बॉडी में यूरिन को बनाने के लिए आता है और इसे यूज़ किया जाता है। गाइस मुझे लगता है कि आपको सारे ही आईवी फ्लूइड्स बहुत ही आसानी से समझ में आ गए होंगे। अगर आपको ये आसानी से समझ में आ गए हैं तो आप अभी हाल चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए।
गाइस इस वीडियो में हमने बात की सभी प्रकार के आईवी फ्लूइड्स के बारे में, उनके कंपोजिशन के बारे में, उनकी क्वांटिटी के बारे में, उनके यूजेस के बारे में और उनसे जुड़ी सारी इंफॉर्मेशन के बारे में इस वीडियो में हमने बात की है। तो गाइस आपको बिल्कुल भी अगर ये वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। इस वीडियो में फिलहाल इतना ही, मैं मिलता हूँ ऐसे ही वीडियोस के साथ, तब तक के लिए भारत माता की जय।